नमस्कार, आप देख रहे हैं द PUBLISH और मैं हूं आपके साथ राही कपूर। जम्मू कश्मीर में सरकार बनना आखिरी लगभग तय हो चुका है और आपको ये भी बता दें कि देर रात को अधिसूचना जारी की गई कि यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल जो कि पिछले छः वर्षों से लगा हुआ था उसे समाप्त कर दिया गया है। अब नेशनल कॉन्फ्रेंस और इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस सरकार बनाने जा रही है, तो ऐसे में शपथ समारोह की तैयारियां काफ़ी ज़ोरों शोरों पर चल रही हैं। ये अधिसूचना इसलिए जल्द जारी की गई क्योंकि द्रौपदी मुर्मू 19 अक्टूबर को तीन देशों के दौरे पर जा रही हैं। उससे पहले जो है इस अधिसूचना को जारी किया गया और ये साफ तौर पर स्पष्ट होता नजर आ रहा है कि जम्मू कश्मीर में सरकार बनने जा रही है। वहीं इसके बाद सूत्रों के मुताबिक ये खबर भी निकलकर सामने आ रही है, जो इंडी गठबंधन है यानी इंडी अलायंस के जो जितने भी नेता हैं वो एक एकता का संदेश दे सकते हैं। तो ऐसे में ये भी अनुमान लगाया जा रहा है कि जम्मू कश्मीर में बनने वाली सरकार यानी Omar Abdullah के शपथ समारोह के दौरान इंडी गठबंधन के कई बड़े नेता शामिल हो सकते हैं। वो चाहे मल्लिकार्जुन खड़गे, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी या फिर ममता बनर्जी का नाम सामने आ रहा है और साथ में अरविंद केजरीवाल भी आ सकते हैं। कल डोडा में अरविंद केजरीवाल ने अपने संबोधन में ये चीज़ कही थी कि जिस तरीके से दिल्ली में आधे राज्य के तौर पर सरकार है, वैसे ही जम्मू कश्मीर को भी बना दिया गया। हालांकि कल वो डोडा में अपने जो उनके उम्मीदवार वहां से जीते महराज मलिक के पक्ष में एक विशाल धन्यवाद रैली को उन्होंने संबोधित किया, जहां पर कई आपके बड़े नेता मौजूद थे। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी उनके साथ मौजूद थे। लेकिन ऐसे में ये साफ तौर पर स्पष्ट होता नजर आ रहा है कि जल्द ही मुख्यमंत्री की शपथ जो है वो Omar Abdullah ले सकते हैं। हालांकि अब देखना ये होगा कि किस तरीके से ये सारी जो प्रोसेस है, क्या जनता की उम्मीदों पर नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस उतर पाएगी, ये देखना दिलचस्प होगा। इसके साथ सोशल मीडिया पर कई चीज़ें जो है वो निकल कर सामने आ रही हैं, जहां पर नेशनल कॉन्फ्रेंस का मैनिफेस्टो जब हुआ था तो उस मैनिफेस्टो की कई जो पॉइंट्स जो हैं वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। क्या कुछ लोगों की डिमांड्स हैं, क्या कुछ अब देखना ये होगा कि शपथ समारोह के बाद किस तरीके से सरकार चलती है, वो काफ़ी दिलचस्प होगा। बहरहाल फाइनली ये हो गया है कि जम्मू कश्मीर से प्रेसिडेंट रूल यानी राष्ट्रपति शासन को समाप्त कर लिया गया है। उसकी देर रात अधिसूचना भी सामने आई है और अब लगभग रास्ता साफ है कि Omar Abdullah शपथ समारोह में यानी शपथ जो है वो मुख्यमंत्री की लेंगे। और ये भी बताया जा रहा है कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जो कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के सुप्रीमो हैं, वो ये तय कर रहे हैं कि शपथ समारोह में INDI Alliance के किन किन नेताओं को जो है वो शपथ समारोह में बुलाया जाएगा, जिसमें मैंने पहले भी कहा कि कई बड़े नाम जो है वो शामिल उसमें हैं। हालांकि जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस बड़ा दमखम दिखा रही है, पूरी तैयारी के साथ जो है वो शपथ समारोह के लिए आगे बढ़ रही है। लेकिन दूसरी तरफ आपको ये भी बताते चलें कि इस शपथ समारोह में कई बड़े नेता जो है वो शामिल हो सकते हैं। तो देखते रहिए the publish mirror. नमस्कार।